समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य और भाजपा में उनकी बेटी जो सांसद हैं sanghmitra maurya, दोनों अलग-अलग पार्टियों में रहते हुए अपनी राजनीति करते हैं। लगातार संघमित्रा मौर्य की वजह से जहां स्वामी प्रसाद मौर्य से तीखे सवाल किए जाते हैं, तो वहीं स्वामी प्रसाद मौर्य की वजह से कई बार संघमित्रा मौर्य को भी कई सवालों का सामना करना पड़ता था। लेकिन इन सब के बीच अब एबीपी न्यूज से बात करते हुए संघमित्रा मौर्य ने एक बड़ी बात कह दी है। संघमित्रा मौर्य ने कह दिया कि उन्हें खुशी होगी कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव यानी कि उनके पिता स्वामी प्रसाद मौर्य भाजपा में आते हैं तो उन्हें बेहद खुशी होगी। इतना ही नहीं, संघमित्रा मौर्य ने स्वामी प्रसाद मौर्य के भाजपा में आने के संकेत दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी का हाईकमान उन्हें निर्देश देता है तो वे जरूर कोशिश करेंगे कि उनके पिताजी स्वामी प्रसाद मौर्य भारतीय जनता पार्टी में वापस शामिल हों। एबीपी न्यूज के रिपोर्टर ने जब संघमित्रा मौर्य से सवाल किया कि क्या आपके पिताजी भाजपा में वापस आ सकते हैं, क्या आप कोशिश करेंगे, इस बात पर जवाब देते हुए संघमित्रा मौर्य ने कहा कि निश्चित तौर पर अगर पार्टी ऐसा निर्देश करती है तो मैं कोशिश करूंगी किसी भी दायित्व को जो दिया जाता है मैं वो पूरा करूंगी। इस पर सवाल होता है कि आपको खुशी होगी कि अगर वो फिर से बीजेपी में आ जाएं। इस पर संघमित्रा मौर्य ने जवाब दिया कि कौन चाहेगा कि हम में दूरियां हों, तो सवाल किया जाता है कि क्या दूरियां अभी भी हैं। इस बात पर संघमित्रा मौर्य कहती हैं कि पारिवारिक नहीं लेकिन राजनीतिक दूरियां होने की वजह से निश्चित तौर पर पिताजी को भी समय-समय पर तरह-तरह के कटाक्ष हमारी वजह से सुनने पड़ते हैं और समय-समय पर हमें भी पिताजी की वजह से सुनने को मिलता है, तो वो दूरियां खत्म होंगी। इस बात पर जब रिपोर्टर पूछते हैं कि ये आप चाहती हैं कि वो एक हो जाएं, तब संघमित्रा मौर्य खुले दिल से कहती हैं कि निश्चित तौर पर हर कोई चाहेगा कि हम एक हों, तो हम परिवार को जोड़कर रखना चाहते हैं, इसलिए पारिवारिक समय में, पारिवारिक चर्चा में राजनीतिक चर्चा को हम दूर रखते हैं। तो अब ऐसे में संघमित्रा मौर्य के बयान से इतना तो साफ है कि कहीं ना कहीं उनकी तरफ से भाजपा में स्वामी प्रसाद मौर्य के आने की गुंजाइश जरूर दिखती है। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी स्वामी प्रसाद के तीखे बयानों के बाद उन्हें अपने पार्टी में लेने के लिए इच्छुक होगी, क्या वो तैयार होगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इतना तो साफ है कि अगर कहीं धुआं उठा है तो चिंगारी जरूर लगी है, लेकिन इस चिंगारी को समय रहते हुए बुझा लिया जाता है या फिर ये चिंगारी कोई राजनीतिक उठापटक के तौर पर बड़ा आग और विकराल रूप लेती है, ये देखने वाली बात होगी। तब तक यूपी से जुड़ी, राजनीति से जुड़ी हर एक खबर को देखने और जानने के लिए जुड़े रहिए UP Tak के साथ। शुक्रिया।